Hello everyone, welcome to my YouTube channel Sana's Rasoi. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ नारियल के लड्डू की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत आसान है और बहुत ही टेस्टी लड्डू ये बनके तैयार होते हैं। आप इसे फास्ट में व्रत में भी खा सकते हैं। आप इसे जब भी आपका मिठाई खाने का दिल करे तब आप इसे फटाफट से बना के खा सकते हैं। आप इसे मेहमानों के लिए भी सर्व कर सकते हैं। बिल्कुल बाज़ार के जैसे लड्डू आप घर में बना सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमने ये Coconut Ladoo किस तरह से बनाए हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई में ले रहे हैं हम दो छोटी चम्मच घी। यहाँ पे मैंने दो छोटी चम्मच देसी घी ले लिया है। इससे ज़्यादा घी आपको डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम इसमें नारियल के बुरादे को इसमें भूनने वाले हैं, जिसे आप डेसिकेटेड नारियल पाउडर भी कह सकते हैं। ये मार्केट में आपको इजीली मिल जाएगा। डेसिकेटेड नारियल पाउडर के नाम से मिलता है। आप इसे किसी भी शॉप से ले सकते हैं, ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। तो यहाँ पे ये मैं दो कटोरी ले रही हूँ। मैं यहाँ पे मेज़रमेंट इस कटोरी से कर रही हूँ। आप चाहें तो कप से कर सकते हैं या इसी तरह की कोई कटोरी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कप लिया है। दो कप नारियल का बुरादा हम लेंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे। नारियल के बुरादे को हमें लो टू मीडियम फ्लेम करके ही भूनना है। हाई फ्लेम पे आप इसे भूनेंगे तो ये जलने लगेगा और उसका टेस्ट जो है फिर कड़वा हो जाएगा। तो इसको आपको बहुत ज़्यादा भी नहीं भूनना है। हम इसको तकरीबन दो तीन मिनट के लिए भूनेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो इस तरह से चलाते हुए कंटिन्यू आपको इसे चलाते रहना है। तो ये देखिए हमने भून लिया है ये नारियल और इसका जो कलर है थोड़ा सा चेंज हो गया है, इस तरह का हो जाना चाहिए। अब हम इसमें नेक्स्ट चीज़ डालेंगे, वो है दूध। दूध हम यहाँ पे डालेंगे एक कटोरी, जिस कटोरी से हमने दो कटोरी नारियल का बुरादा लिया है उसी से हम एक कटोरी दूध ऐड करेंगे इसमें। अब इस दूध के अंदर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दूध के अंदर हम इसे एक दो मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे, जब तक कि दूध बिल्कुल अच्छे से इस नारियल के बुरादे में अब्जॉर्ब नहीं हो जाता तब तक। कंटिन्यू इसे चलाना है आपको, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये नीचे से लग जाएगा और जल सकता है, तो फिर आपके नारियल के लड्डू ख़राब हो सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर लें और चलाते हुए इसको आपको दो मिनट के लिए पका लेना है। तो हमने नारियल के बुरादे को दो मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है और दूध को अच्छी तरह से अब्जॉर्ब कर लिया है नारियल के बुरादे ने। अब इसके अंदर हम आधा कटोरी शुगर डाल रहे हैं। आप चाहें तो शुगर पाउडर डाल सकते हैं। शुगर पाउडर डालेंगे तो वो जल्दी से मिक्स हो जाएगी बुरादे के अंदर। और इस तरह से आप शक्कर डालेंगे, चीनी डालेंगे तो वो आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा उसे भूनने में, मेल्ट होने में। तो अब हम इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही थोड़ा सा पकाते हैं।
और बीच में आप फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम करके और इस जो हमने शुगर ऐड करी है उसको अच्छे से मेल्ट कर लें और इसे कंटिन्यू आपको चलाते रहना है। जब आप इसमें, जब आप इसमें चीनी ऐड करेंगे तो जो चीनी मेल्ट होगी तो ये थोड़ा सा सौगी हो जाएगा, तो उसको आपको एक दो मिनट के लिए और पका लेना है। तो ये देखिए शक्कर जो है मेल्ट होनी शुरू हो गई है। हम इसे एक दो मिनट के लिए पकाएंगे जब तक कि शक्कर जो है, चीनी जो है बिल्कुल अच्छी तरह से मेल्ट नहीं हो जाती, तब तक हम इसे पकाएंगे। तो ये देखिए चीनी बिल्कुल अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है, हल्का सा ये सौगी हो गया है, तो इसको मैंने एक दो मिनट के लिए और पका लिया है। अब हम इसमें डालने वाले हैं मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से जो हमारे Coconut Ladoo हैं, जो हमारे नारियल के लड्डू हैं, उनका टेस्ट जो है बिल्कुल हलवाई जैसा हो जाएगा और इसमें मावे का हल्का सा टेस्ट आएगा, जो कि मार्केट में आपको Coconut Ladoo मिलते हैं बिल्कुल उसी तरह का टेस्ट आपको इसमें मिलेगा। तो हम यहाँ पे वन फोर्थ कप डाल रहे हैं मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये लड्डू आप झटपट से घर पे बना सकते हैं, आप इसे फास्ट में भी खा सकते हैं। आप इसे आपके घर में गेस्ट आ रहे हैं तब भी आप इसे बना के सर्व कर सकते हैं। आप इसे कभी भी किसी भी मौके पे, अच्छे मौके पे मिठाई बनानी है, आपको मिठाई चाहिए तो आप इसको इस तरह से बना सकते हैं। Coconut Ladoo बहुत ही आसान है इसे बनाना और बहुत ही टेस्टी बनते हैं और हर किसी को ये पसंद आते हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो जब हम इसमें मिल्क पाउडर डाल लेंगे तब हम इसको दो मिनट के लिए और पकाएंगे, अच्छी तरह से मिक्स हो जाए ये सारे मिक्सचर के अंदर। और जो हमारा मिक्सचर थोड़ा सा सौगी लग रहा था उसको हल्का सा हमें ड्राई करना है, बहुत ज़्यादा हमें ड्राई भी नहीं करना, हमें लड्डू को बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट रखना है, जूसी रखना है, तो बहुत ज़्यादा ड्राई करने की भी ज़रूरत नहीं है। इतना आपको इसको पकाना है कि आपके लड्डू अच्छे से बन जाएं। तो ये देखिए ये हमारा जो मिक्सचर है तैयार हो गया है लड्डू बनाने के लिए। अब हम इसको फ्लेम ऑफ करके एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे जिससे जल्दी हल्का सा ठंडा हो जाए। तो यहाँ पे मैंने मिक्सचर को निकाल लिया है और थोड़ा सा मैंने इसको ठंडा कर लिया है। अभी ये हल्का गुनगुना जैसा है तो इसी में हम इसके लड्डू बनाएंगे। इस तरह से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और हाथों में लेके आप इसको हाथों से इस तरह से प्रेस करते जाएंगे तो लड्डू के फॉर्म में ये आता जाएगा इस तरह से। ये देखिए बहुत ही अच्छा और बहुत ही सॉफ्ट लड्डू बनता है इसका। हाथों से आप जैसे लड्डू बनाते हैं उस तरह से बना लें। ये देखिए इसका बहुत ही अच्छा ऊपर से बहुत ही स्मूथ लड्डू बनके तैयार हुआ है, बिल्कुल भी कोई भी क्रैक नहीं है। तो आपका मिक्सचर जो है इसी तरह का बनना चाहिए। अब हम इसको थोड़े से सूखे नारियल के पाउडर में, नारियल के बुरादे में इस तरह से कोट कर लेंगे, जिससे ये थोड़ा सा प्रेजेंटेबल लगेगा, थोड़ा सा अच्छा दिखेगा जब आप इसे सर्व करोगे तो।
तो ये देखिए हमारे नारियल के लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। बहुत ही अच्छे लड्डू बने हैं। आप इस तरह से इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और आपको अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल पे अगर आप पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये देखिए हमने बना लिए हैं लड्डू। अब इसको एक एक करके हम पहले हम सारे लड्डू बना लेंगे और उसके बाद फिर आप इसे नारियल के बुरादे में कोट कर लें। तो बिल्कुल रेडी हैं ये सर्व करने के लिए और बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं और खाने में भी टेस्ट इसका बिल्कुल मार्केट के लड्डू की तरह है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। And thanks for watching.